दिवाली स्पेशल आज हम बनाने वाले झट की पट नमकीन चना दाल। रिजल्ट देख सकते हो, यहाँ पर मैंने आपको तोड़ के बताया कितनी कुरकुरी थी। जब आप घर पे बनाओगे ना दोस्तों तो गारंटी मैं आपको तो एकदम परफेक्ट बनाएगी। जब हम बनाते तो ऑयली ऑयली बन जाते हैं, बाहर जैसी दुकान वाले जैसी बनती नहीं। वो क्यों नहीं बनती? तो यहाँ पे छोटा सा सीक्रेट तरीका बताया। इस तरीके से जब आप चना नमकीन दाल बनाओगे तो एकदम परफेक्ट बनेगी, बिना ऑयल पे हम बनाने वाले। रिजल्ट से तो आपको मालूम हो ही चुका है। चलो फिर बातें कम करते रेसिपी बनाना स्टार्ट करते। आज हम बनाने वाले बच्चों की फेवरेट चना दाल, वो भी नमकीन। जैसे हम हलवाई से दुकान में से लाते कितनी बढ़िया खाते, जब हम घर पे बनाते तो वैसा रिजल्ट आता नहीं। तो रेसिपी आखिरी तक देखे दोस्तों, उम्मीद करूँगी तरीका बहुत ही पसंद आए। सिंपल सा है पर खाने में एक नंबर है, इसे कोई भी आसानी से बना लेगा। तो यहाँ पर हमने चना दाल ली थी ढाई सौ ग्राम। तो देख सकते हो इसे मैंने क्या किया, चार घंटा पानी में भिगो के रख दिया था, क्योंकि वीडियो बड़ा हो जाता ना इसलिए तो मैंने इसे पहले ही चार घंटा भिगोने को रख दिया था और इसे मैंने दो या तीन पानी से पहले ही धो लिया है। तो चार घंटा हमारा हो चुका है, दाल हमारी अच्छी तरह से भिगो कर भी हो चुकी है। अब यहाँ पे मैं आपको तोड़ के बता देती हूँ, आप देख सकते हो ईजिली दाल टूट रही ईजिली। इस तरीके से दाल होनी चाहिए तभी चना नमकीन खाने में एक नंबर लगता है। अब हम करेंगे मेन प्रोसेस। यहाँ पे हमने मोटा वाला किचन टॉवेल ले लिया, डबल वाला लिया है, मोटा वाला ले। मोटा वाला लेने से क्या होता है, जो दाल में पानी होता है वो जल्दी ड्राई हो जाता है और हमारा समय भी बच जाता है। अभी दाल का पानी मैंने निकाल लिया है। अब यहाँ पे दाल हम डाल देते हैं इस तरीके से। अच्छी तरह से इसे थोड़ा हल्का सा ड्राई करना है, ज़्यादा ड्राई ना करना, हल्का सा करना है, क्योंकि दाल ने पानी भी पी लिया और दाल हमारी हल्की सी गीली भी है। यदि गीली दाल होगी ना तो हमारी जो नमकीन बराबर बनेगी नहीं, फिर आप बोलोगे गीता जी आपने हमें बताया नहीं। तो अच्छी तरह से इसे फैला देंगे और पंखे के नीचे 10 मिनट तक ऐसे छोड़ देते हैं। यहाँ पे 10 मिनट हो चुका है। यदि आपके पास ज़्यादा समय हो तो आप इसे आधे घंटे के लिए भी छोड़ सकते हो दाल को। अब यहाँ पे देख सकते हो दाल में थोड़ा भी पानी नहीं, कुछ भी नहीं। मैं आपको लेके बता देती हूँ, पानी होगा ना तो दाल जब हम फ्राई करेंगे ना तो अच्छा होगा नहीं, तो इस बात का ध्यान देना। पूरी तरीके से दाल को हमें ड्राई कर लेना है, इसलिए मैं आपको बता रही हूँ कि मोटा वाला कपड़ा ले। मोटा वाला कपड़ा लेने से पानी जल्द से जल्द ड्राई भी हो जाता है और हमारी दाल अच्छी तरह से सूख कर भी हो जाती है। तो हल्की सी गीली है, अब इसे एक गट्टा में कर लेती हूँ और एक जगह मैंने ऑयल गर्म करने को भी रख लिया है। अब इसे कैसे फ्राई किया जाता है वो बता देते हैं। जैसे हलवाई लोग से हम लाते खाते, कितने बड़े चाव से खाते, तो वही दाल मैं आपको बताने वाली हूँ। आप इसे कम खर्च में घर पे बना सकते हो। अब यहाँ पे मैं ले लेती हूँ एक तरह की छन्नी। छन्नी के अंदर हमने ये डाल देनी इसके अंदर दाल। अब इसे फ्राई कर लेते हैं। एक प्लेट लेंगे तो जो चने दाल का जो नमकीन मसाला आता है वो तैयार कर लेते हो। तो एक चम्मच यहाँ पे हमने तीखी वाली मिर्ची लेनी है। यदि आप इसमें कम तीखा खाना पसंद करते होगे तो कम भी मिर्च ले सकते हो। अब यहाँ पे लेंगे आधी चम्मच हल्दी। हल्दी के साथ हम डालेंगे पाव चम्मच जितना काला नमक। काला नमक डालने से क्या होता है, स्वाद बहुत ही अच्छा आता है नमकीन चना खाने में।
अब यहाँ पे डाल देते हैं स्वाद अनुसार नमक। अब इन मसालों को अच्छी तरह से हमें मिक्स करना है। ये जो मसाला बहुत ही सिंपल सा मसाला है, जितना भी सिंपल मसाला ये हमारे घर में होता ही है, इससे ये मसाला अच्छा लगता है खाने में। नमकीन पे डालना है और खाना है। बाहर का जो आप खाते होगे ना तो वो भूल जाओगे। आप एक बार मेरे तरीके से बनाकर देखो, फिर मुझे बताना कि गीता जी सही में बाहर से भी बहुत ही बढ़िया ये चना नमकीन बनी। मसाले को अच्छी तरह से हमने मिक्स कर लिया है। अभी करते मेन प्रोसेस। यहाँ पे तेल गर्म हो चुका है। यहाँ पे एकदम गर्म तेल चाहिए, ठंडा तेल बिल्कुल भी नहीं चाहिए। यदि ठंडा तेल होगा तो हमारी दाल क्रिस्पी बनेगी नहीं, ऑयली ऑयली बन जाएगी। अब यहाँ पे मैंने छन्नी में दाल डाल दी। छन्नी में दाल डालना है दोस्तों, ऐसे डाल ना डाले। यदि आप पूरा दाल कढ़े में डालोगे तो तेल ऊपर आ जाएगा। तो हमें छन्नी में दाल डाल के इसको इस तरीके से झपझपाना है, यानी ये तेल ऊपर आ जाए तो हम लोग छन्नी को उठा सकते हैं, तो हमारा तेल भी ख़राब ना हो जाए। तो यहाँ पे देख सकते हो चमचे के सहायता से इसे गोल गोल घुमाते जाएंगे एकदम बढ़िया सी। तेल गर्मा गर्म चाहिए, ठंडा तेल ना चाहिए, इस बात का ध्यान देना है। अच्छी तरह से इसे फ्राई करते जाएंगे और बीच बीच से इसे ऊपर नीचे भी करते जाएंगे। तो बबल्स है, बबल्स कम होने के बाद ही हमें दाल को निकालना है। अभी तो दाल हमारी कच्ची नहीं इसलिए। अब यहाँ पे देख सकते हो पहले से कितनी कम बबल्स हो चुकी है, इससे समझ में आता है कि दाल हमारी परफेक्ट फ्राई हो चुकी है। कितनी बढ़िया ही हवा देख लेना है, है ना। और थोड़ा भी तेल पिएगा नहीं, इस बात की मैं आपको गारंटी दे दूँ। जैसे हमने दाल को फ्राई कर लिया ना, जो मसाला हमने बना के रखा था वो तुरंत इसके ऊपर हमें डाल देना है। यहाँ पे कटोरी ले लेंगे, जो दाल हमने फ्राई करके रखी थी वो इसके अंदर हमें डाल देनी है। अभी जैसे ही हमने दाल डाली, इसके ऊपर हमें जो मसाला बना के रखा था वो इसके ऊपर हमें स्प्रिंकल कर लेना है। गरम गरम में ही करना है, ठंडा में करना नहीं है। जैसे ये ठंडा होते जाएगा वैसे इसका कलर चढ़ते जाएगा। तो इस तरीके से दाल बनाते जाएगा और मसाला छिड़कते जाएंगे। पे सारी दाल हमने फ्राई कर ली और मसाला पूरा लगा लिया। अभी इसे मैं चला लेती हूँ। इस तरह का आवाज़ देख लो कितना करारा वो क्रिस्पी है, खाने में तो एक नंबर है। जैसे बाहर से हम लाते हैं ना पॉकेट में खाने के लिए दुकान में से, वैसे ही बनाकर तैयार हो जाती है। ऑयल तो थोड़ा भी पिया नहीं, कुछ भी नहीं। मैं आपको लेके बता देती हूँ, आप देख सकते हो रगड़ रगड़ के बता रही हूँ, थोड़ा भी ऑयल नहीं, सिर्फ मसाला हल्का हल्का लग चुका है मेरे हाथों में। तो इस तरीके से हमने दाल बना के रखी दोस्तों, चना दाल नमकीन। और सर्विसिंग प्लेट में कर लेते हैं सर्व। तो बनकर तैयार हो गई हमारी नमकीन चना दाल। रिजल्ट आपके सामने, जैसे दुकान में से लाते खाते हैं ना, वही रिजल्ट मैंने आपको इसमें दिया है। एक दाल लेके बता दो, आप देखो इजीली टूट रही एकदम ईजीली है ना। तो इससे समझ में आती है हमारी जो दाल कितनी क्रिस्पी है और खाने में एक नंबर है। तो यहाँ पे ऑयल भी थोड़ा पिया नहीं, कुछ भी नहीं, आपको रगड़ रगड़ के बता देती हूँ, आप देख सकते हो है थोड़ा ही मसाला लगा है, ऑयल तो थोड़ा भी नहीं, एक बूंद यानी एक बूंद भी तेल नहीं है इसके अंदर। तो उम्मीद करूँगी कि आपको ये आसान सी तरीका बहुत ही पसंद आएगा। आप हमारे चैनल पे दोस्तों नए होंगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें।